Uttar Pradesh की 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होना है, जिसकी तैयारी सियासी दलों ने शुरू कर दी है। इन 10 सीटों में सबसे हॉट सीट है अयोध्या की मिल्कीपुर और अंबेडकर नगर की कटेहरी विधानसभा। ये दोनों सीटें Samajwadi party की हैं। एक अयोध्या से सांसद चुने जाने से अवधेश प्रसाद की सीट मिल्कीपुर विधानसभा खाली हुई है, तो अंबेडकर नगर से सांसद चुने गए लालजी वर्मा की सीट कटेहरी विधानसभा रिक्त हुई है। अब इन दोनों सीटों पर सपा और भाजपा की साख दांव पर लगी हुई है। Samajwadi party अयोध्या लोकसभा जीतकर पूरे विश्व में बीजेपी के खिलाफ एक संदेश देने का काम किया। अब मिल्कीपुर विधानसभा जीतकर बीजेपी को पूरी तरह चित करने की तैयारी में है। तो वहीं बीजेपी को लोकसभा चुनाव में अयोध्या हार का जो पार्टी का अपमान हुआ है, उसका बदला लेने का इससे अच्छा कोई मौका बीजेपी को नहीं मिल सकता। इसलिए अयोध्या के मिल्कीपुर और अंबेडकर नगर की कटेहरी विधानसभा की जिम्मेदारी मुख्यमंत्री yogi Adityanath ने स्वयं ले ली है। मुख्यमंत्री yogi Adityanath ने लोकसभा चुनाव के बाद पहली बार अयोध्या पहुंचे और पार्टी पदाधिकारियों से मुलाकात की और चुनावी माहौल को भांपा। वहीं आज अंबेडकर नगर में चुनावी माहौल को भांपेंगे। Samajwadi party की तरफ से अयोध्या में Akhilesh Yadav अवधेश के साथ, तो अंबेडकर नगर में लालजी वर्मा के साथ मोर्चा संभाले हुए हैं। इन 10 सीटों पर उपचुनाव होगा। पहली सीट Samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav की है, जो मैनपुरी की करहल विधानसभा सीट खाली हुई है। Akhilesh Yadav अब कन्नौज से सांसद हैं। तो दूसरी सीट है Samajwadi party के अवधेश प्रसाद की, जो मिल्कीपुर विधानसभा सीट खाली हुई है। अब अवधेश प्रसाद अयोध्या से सांसद हैं। तीसरी सीट जो है वो Samajwadi party के लालजी वर्मा की है, जो अंबेडकर नगर की कटेहरी विधानसभा है, जो खाली हुई है। अब लालजी वर्मा अंबेडकर नगर से सांसद हैं। इसके अलावा चौथी सीट मुरादाबाद जिले की कुंदरकी विधानसभा सीट है। वहीं पांचवी सीट अलीगढ़ जिले की खैर विधानसभा सीट है। तो छठी सीट गाजियाबाद विधानसभा सीट है। सातवीं प्रयागराज जिले की फूलपुर विधानसभा सीट है। आठवीं मुजफ्फरनगर जिले की मीरापुर विधानसभा सीट है। नौवीं सीट जो है वो मिर्जापुर जिले की मझवा विधानसभा सीट है। 10वीं सीट के बारे में अगर बात करें तो योगी सरकार के पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जितिन प्रसाद, जो विधान परिषद के सदस्य थे, अब उन्होंने योगी सरकार में मंत्री पद से त्याग पत्र दे दिया है। वो अब पीलीभीत से सांसद हैं। तो uttar Pradesh की ये 10 विधानसभा सीटें हैं जिन पर चुनाव होना है। सभी सियासी दल अपनी अपनी जीत को लेकर रणनीति बनाना शुरू कर दिया है। ये 10 सीटों का उपचुनाव इसलिए महत्वपूर्ण माना जा रहा है क्योंकि लोकसभा चुनाव के बाद ये 10 सीटों पर विधानसभा चुनाव होना है और इसके बाद 27 का विधानसभा चुनाव आएगा। तो ये कहा जा रहा है कि इन 10 जो विधानसभा सीटें हैं, इनका जो ये सेमीफाइनल माना जा रहा है और इन्हीं का रिजल्ट 2027 का रिजल्ट की तरफ इशारा करेगा। Samajwadi party और भारतीय जनता पार्टी इस उपचुनाव में आमने सामने है, तो वहीं बीएसपी भी काफी समय बाद उपचुनाव लड़ने जा रही है।